नमसकार की सान भाईयों मेर साथियों अतुलिक रिष्ची में आप सभी का स्वागत है आज की हमारी यह वीडियो बहुत खास होने वाली है मेरे पास आप देख पार है सनफ्लावर है सनफ्लावर की खेती के बारे में हम पूरी बात करने वाले हैं से पहले इसके specialty के बारे में जान लेते हैं कि आखिरकार ये किस तरह से खास निकल कर आता है जो कि हमारे स्वासत के लिए काफी अच्छा रहता है हाइट के लिए प्रेसंट झूल के लिए बहतर औल निकल कर आता है जब हमारा पौधा पूरी तरीके से थार हो जाता है तो कुछ इस तरह से नजर आता है इसकी जो side side के full की खुडिया जो होती है पूरी तरीके से जढ़ जाती है उसके बाद फिर यहां से जो हो बीज हमारा दिखना सुरू हो जाता है यह देख पाएंगे साथियों इस तरह से हमारा यह जो सीड है में जो हमारा सीड है वह काला काला जो दीख रहा है वह हमारा में सीड है इस तरह से यहां पर सीड आनत सु होता है तो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है यह देखिए किनारे से सीट तयार हो रहा है अभी 20 तक जाएगा मख्या ज्यादा अट्रेक्ट होती है आती है तो आपके एरिया में जो है पॉलिनेशन के लिए काफी मदद मिल पाती है तो मध्मक्यों का अट्रेक्शन इसमें प्रोडक्शन लिया जाता था उसके बावजूद भी वहां से लाने का कारण यह था कि वहां पर हमको कम लागत में उसकी बीज मिल जाती थी फिर यहां लाकर उसकी प्रोसेसिंग की जाती थी जो कि हम वहां से इंपोर्ट कराते थे वह अभी बंध है पूरी तरीके से तो जो किसान भाई यहां पर उत्पादान कर रहे हैं उनको इसमें काफी अच्छा रेड देखने को मिलेगा तो उनके लिए काफी बड़ा प्लॉस पॉइंट है हम इसके खेती के बारे में बात करते हैं समस्ते के आखिर इसकी किस तरह से होती है इसका जो है साथी हो इसको मस्ते हो यादी हम बात करें हमारे हाँ इधर क्लाइमेट में चात्रिकल मदर प्रती सिधर आस बात करें तो जन्वरी फर्वरी में आप इसकी बवाई कर सकते हैं उसके बाद फिर बवाई करने का तरीका यादी बात करें तो यहां पर फिल्ड देख पा रहे है ओपन फिल् बीज दर के बारे में बातकले तो आठ से 10 kg पर 1 hectare के हिसाब सोता है तो आप एकड में इसको निकाल सकते हैं तो इस तरह से इसका बीज दर देखने को मिलता है उसके बाद फिर इसमें साथियों आप जो है इसको इसको कतार जैसे कि यहां पर रो टू रो लगाया हुआ हुआ तो कतार से कतार की दूरी इन्होंने दो फिट रखी हुई है और उसके बाद फिर पौधे से पौधे की दूरी इन्होंने रगभग आधे फिट रखी हुई है तो इस तरह से इन्होंने यहां पर पूला प्लांटेशन किया हुआ है प्लांटेशन करने से पहले इन्होंने दनिय की इसमें बीच बीच में लगा दी हुई थी तो सुरुवात में उन्हों ने धनिया भी लगा कर रखा था इंटर कॉपिंग के साथ में तो उसका भी उनको benefit देखने को मिला है फिर पत्तियों में उन्हों ने तोड़ाई कर ली उसके पौधा बढ़ा हो गया उसके उसके बाद फिर हम इदी fertilizer management के बारे में बात करें तो इसमें आप लोगों को खाद जैसे की हम बात करें आप इसमें NPK जैसे की ratio होगा NPK का 60, 80, 60 इस तरह से केजी जो है प्रती हेक्टेर के हिसाब से इसमें आप इसमें दे सकते हैं कई जगों पर किसान भाई जो है इसमें बोरेक्स का इसप्रे भी करते हैं उससे इसमें जो है और उसकी क्वाल्टी में बढ़ होती लिए देखने को मिलती है तो इस तरह से आप उसका भी इसप्रे कर सकते उसके बाद फिर साथियों इसमें सबसे बड़ा जो चैलेंज नि तो उसको नियन्तिरित करने के लिए यहां पर आप देख सकते हैं जो ह्वाड hungry तयार किया गया है इस इसमें प्रोडक्शन देखने को मिलता है और प्रति कोंटल जो है रेट में जैसे बात करें तो अभी जैसे रेट तो क्या बोल सकते हैं लेकिन एवरेज अधी माने तो 6,000 रुपए देखने को मिलता है तो इस तरह से आप अनुमाल लगा सकते हैं प्रति एकड में हम 1,20,000 र लेबर लगेंगी उसके उपर होगा तो इसमें एक अच्छा खासा इंकम किया जा सकता है साथियों अन्य क्रॉप की अपेक्छा यह मुझे अच्छा लगा साथियों उमीद करता हूँ आप लोगों को इस वीडियो में अच्छी जानकारिया मिल पाई होंगी वेदी वीडि इसको अपनाएंगे ज्यादा तर तो इसकी खेती भी बढ़ेगी और इसके डिमांड भी बढ़ेगा तो फार्मिंग बढ़ते हुए हमको उसमें काफी अच्छा रेट भी देखने को मिलेगा हमारे किसान भाईयों को इसकी कफी कम लागतने होती है काफी अच्छे तरीके स अच्छी लगी मुझे आप लोगों को कैसी लगी नीचे करके बताईए आपके एरिया में जो हो यह खेती की जाती है की नीचे की हुई है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं जल्दी मिलते हैं इस तरह के निचे इस्ट्रीम वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत कि लिए एरिया है